नमस्कार में हुनी वेधिता अखिलेश तो हैं ही अखिलेश के पिता मुलाइम सिंग यादव भी इसी कैटेगरी में शामिल है चलिए लव मारिच करने वाले कुछ और मुख्यमंत्रियों के बारे में जानते हैं अखिलेश यादव 2012 के चुनाव के लिए जी जान लगा देने वाले अखिलेश 2012 में भी मुख्यमंत्रि का पत संभाल चुके हैं 2012 से 2017 तक अखिलेश ने प्रोदेश का जिम्मा उठाया प्रोदेश के मुख्या बने पारिवारिक जीवन की बात करें तो उत्राखन की रहने वाली जिम्मपल से प्यार में पड़े अखिलेश ने 24 नवंबर 1999 को शादी रचाई थी अखिलेश यादव की जिम्मपल सिंग से इंटर कास्ट मारिज है जिम्मपल राजपूत परिवार से तालुक रखती है असम के मुख्यमंतरी हिमंता बिस्वा ने भी प्रेम विवाह किया है उनकी पतनी का नाम रिनिकी भुईया है पढ़ाई के दौरान दोनों की मुलाकात हुई, महबत हुई और फिर हिमंता ने रिनिका से शादी रचा ले कॉंगर्स पार्टी छोड़ बीजेपी में शामिल हुए है हिमंता बिस्वा फारोख अब्दुल्ला जमु कश्मीर के मुख्यमंतरी रहे हैं फारोख अब्दुल्ला ने जाद बिरादरी का भेदभाव किया बग्यार लव मारिच की पारोख अब्दुल्ला पिता की तरह अब्दुल्ला भी जमु कश्मीर के मुख्यमंतरी रहे हैं और इन्होंने भी प्रेइम विभाग किया दिली के एक हिंदू आमी ओफिसर की बेठी पायल नात से उमर अब्दुला ने लव मारिच की है महराष्ट्रू BJP के बड़े नेता महराष्ट्रू के मुख्यमंत्रूी रह चुके देविंद्र फणनवीस ने भी लवमारिच की है फणनवीस की पतनी का नाम अमृता रानारे है दोनों ने इंटरकास लवमारिच की है पेशे से बैंकर अमृता व्यस रहते हुए भी देविंद्रू के राजनीते कारिक्रमों में हमेशा साथ रहती है सुष्मा स्वराज सुष्मा स्वराज आज भले हम सब के बीच नहीं है लेकिन वो भी इसी सूची में आती है दिली की मुख्यमंत्री रह चुकी सुष्मा स्वराज ने स्वराज कौशल के साथ प्रेम विवाह किया था दोनों कॉलिज में ही एक दूसरे को दिल दे बैठे थे मध्यप्रदेश की मुख्यमंत्री रहे है दिगवजे सिंग पहली पतनी के निधन के बाद उन्होंने पत्रकार रही अमृता राय के साथ लव मारेज की है तो ये हैं कुछ ऐसे नाम जिन्होंने जादपात से अलग इस सबसे उपर उठकर प्रेम विवाह किया आप देश के निधन मुख्यमंत्रियों को लेकर इनके प्रेम विवाह को लेकर क्या कहना चाहते हैं अपनी राय हमारे साथ जरूर साजह करें